पिथोरागड उपचुनाव की मतगर्णा जारी है दसवे राउंड की बात करें तो मतगर्णा पूरी हो चुकी है 3350 मतों से आगे चल रही है चंद्रापंत थोड़ी दर में साफ हो जाएगी स्थिति कुल 12 राउंड की काउंटिंग होनी है और इतने में 10 राउंड की काउंटिंग से ये क्लेर होता है जहां आगे चल रही है दिवंगत प्रकाश पंत की पत्नी चंद्रापंत तो बिथोरागड उपचुनाओ की मतगर्णा जारी है जहां 12 राउंड होने हैं थोड़ी दिर में बस दो राउंड बचे हैं ये साफ हो जाएगा कि विजश्री किसकी है जहां पर 12 राउंड में 10 राउंड की काउंटिंग के बाद चंद्रा पंथ आगे चल रही है चली जाद जानकारी लेते हैं सहयोगी योगेश पाठक से योगेश क्या स्थिती चल रही है चंद्रा पंथ क्लेरली आगे नज़र आ रही है जी हम अवताना चाहूंगा दस राउंड की मदगर्णा के बाद चंद्रा पंथ तीन हजार पचाद मत्थ से आगे चल लेई है कांगरेश की प्रक्यासी अंगी लुंटी से और चंद्रा पंथ अभी मदगर्णा इस तल पे पहुंच चुकी है और उनका कहना है जो स्वाज़र पंथ के अधूरे दिकास कारे थे उनको आगे बनाने का मैं प्यास करूंगी पिछाड़ा की जंता ने जो आहामे के किते अपार से प्यार दिया है और उसका पूरा अप स्वर्जय प्रकास पंथ के लिधन से बात्पा का और स्वयम चंद्रा पंथ के कहना है कि साथगी के साथ अंदिना दो नगाले के अपना लोंका अभाज्यप्त करते मदगर्णा इस पर बात्पा काराले तक जाएंगे और साथ इस जीत का उसा हम मनाएंगे तुकि एक तो बड़े साथगी से उसे सेलिबरेट नहीं किया जाएगा जैसा अमूमन देखा जाता है जब जीत होती है डोल नगाडे मिठाईयां रंग उलार होते हैं वो सारी चीज़े नहीं होंगी लेकिन अब ये माना जाए कि जीत लगभकत है है दो राउंड में कुछ उठा-प ये होने से एक घंटा और यहां पर रहेगा बिल्कुल योगिश चलिए एक घंटे में स्थिती साफ हो जाएगी लेकिन जहां तक लोगों का अनुमान है रुजान है पैतिस सौ वोटों से आगे चल रही है चंद्रापंत दिवंगत प्रकाशपंत की पत्नी तो यहां मान कर चल रहे हैं कि ये दो राउंड भी उनके लिए सकरात मखोंगे